नमस्कार, Rajya Sabha TV में आपका स्वागत है। इस वक्त की हर अहम खबर के साथ मैं हूं अंकिता सिंह। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन विधेयक 2019 संबंधी संसदीय संयुक्त समिति ने आज अपनी बैठक में विधेयक से संबंधित मुद्दों पर नैसकॉम के प्रतिनिधियों के साथ चर्चा की। इसके अलावा बात करेंगे राज्यसभा के सभापति एम वेंकैया नायडू को आज वाणिज्य मंत्रालय से संबंधित संसदीय स्थायी समिति की अहम रिपोर्ट सौंपी गई। समिति ने कृषि और सामुद्रिक उत्पादों के निर्यात से जुड़े विषय को लेकर सरकार को सुझाव दिए हैं। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने मानसून सत्र की तैयारियों को लेकर गुरुवार को बैठक बुलाई है। साथ ही देखेंगे केंद्र और राज्य सरकारों के साझा प्रयासों से देश में स्वस्थ हो चुके कोरोना मरीजों की संख्या ज्यादा है और रिकवरी रेट छिहत्तर दशमलव तीन शून्य फीसदी हो गया है। देश में कोरोना के 32 लाख से अधिक मामले आ चुके हैं। इन तमाम खबरों के अलावा देश दुनिया की हर खबर पर रहेगी नजर। शुरुआत करते हैं बुलेटिन की। वाणिज्य मंत्रालय से संबंधित संसदीय स्थायी समिति ने कृषि और सामुद्रिक उत्पादों के निर्यात से जुड़े विषय को लेकर सरकार को सुझाव दिए हैं। उपराष्ट्रपति और राज्यसभा के सभापति एम वेंकैया नायडू को आज समिति की ये रिपोर्ट दी गई।
कृषि और सामुदायिक उत्पादों, बागबानी, फसलों और हल्दी और नारियल रेशा निर्यात पर राज्यसभा के सभापति एम वेंकैया नायडू को बुधवार को वाणिज्य मंत्रालय से संबंधित संसदीय स्थायी समिति की अहम रिपोर्ट सौंपी गई। समिति के अध्यक्ष वाईएसआर कांग्रेस के राज्यसभा सांसद वी विजयसाई रेड्डी ने समिति की एक सौ चौवनवीं रिपोर्ट भेंट की। वी विजयसाई रेड्डी ने बताया कि समिति ने सरकार से संबंधित विषय को लेकर महत्वपूर्ण सिफारिशें की हैं। उन्होंने कहा कि आपूर्ति श्रृंखला के बुनियादी ढांचे की दक्षता में सुधार और मूल्यवर्धन की जरूरत है।
The committee recommends to the government of India to, uh, improve the efficiency of the supply chain, infrastructure, infrastructure development should take place, and value addition should also be taken place. This is what so far as, uh, uh, agricultural products are concerned. And in the case of marine products, there is a considerable decline.
समिति ने समुद्री उत्पादों के गिरावट के विषय में भी सरकार को अवगत कराया है। कृषि और सामुद्रिक उत्पादों, बागबानी, फसलों, हल्दी और नारियल रेशा निर्यात पर समिति के ये रिपोर्ट काफी महत्वपूर्ण है। समिति ने इस विषय की पड़ताल के लिए विजयवाड़ा, बेंगलुरु और कोचीन का दौरा किया, जहां किसानों से विभिन्न स्तर पर जानकारी हासिल की गई। इस रिपोर्ट को 27 जुलाई को हुई समिति की बैठक में मंजूरी दे दी गई थी। मोहम्मद फतेह टीपू, Rajya Sabha TV.
संसद की वाणिज्य संबंधी स्थायी समिति की आज बैठक हुई। इस बैठक में दो अहम संगठनों के प्रतिनिधियों ने अपने विचार रखे। देश में कोविड 19 के बाद अर्थव्यवस्था में निवेश आकर्षित करने की चुनौतियों और अवसर विषय पर स्थायी समिति गहन पड़ताल कर रही है। इस क्रम में उसने आज automotive component manufacturers association of India और society of Indian automobile manufacturers के प्रतिनिधियों का साक्ष्य लिया। करीब ढाई घंटे तक चली समिति की बैठक में सदस्यों ने प्रतिनिधियों से कई विषयों पर जानकारी ली। वी विजय साई रेड्डी की अध्यक्षता में इस समिति की बैठक में 15 सदस्य मौजूद रहे। इसमें नवनिर्वाचित सदस्य मल्लिकार्जुन खड़गे और प्रियंका चतुर्वेदी भी शामिल हैं। समिति इस विषय पर सचिव उद्योग और आंतरिक व्यापार विभाग और सचिव एमएसएमई के साथ चर्चा कर जमीनी हकीकत जान चुकी है। ये बैठक कल भी जारी रहनी है। पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन विधेयक 2019 संबंधी संसदीय संयुक्त समिति ने आज अपनी बैठक में विधेयक से संबंधित मुद्दों पर नैस्कॉम के प्रतिनिधियों के साथ चर्चा की। समिति की ये नौवीं बैठक थी, जिसमें 15 सदस्य मौजूद थे। लोकसभा सांसद मीनाक्षी लेखी की अध्यक्षता वाली दोनों सदनों की ये संयुक्त समिति है, जो इस समय बेहद अहम विधेयक के सभी पक्षों पर व्यापक पड़ताल कर रही है।
पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन विधेयक 2019 संबंधी संसदीय संयुक्त समिति के समक्ष बुधवार को नैस्कॉम के पाँच प्रतिनिधियों ने विषय से संबंधित तथ्य रखे। इससे पहले हुई बैठकों में आईटी मंत्रालय, विधि और न्याय मंत्रालय, यूआईडीएआई, गृह मंत्रालय, राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो, एनआईए और डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम सेंटर के प्रतिनिधियों संग विचार विमर्श हुआ था। साथ ही समिति के समक्ष विषय के कई जानकारों ने भी अपना ज्ञापन दिया है। ये विधेयक दोनों सदनों की संयुक्त समिति के पास विचार के लिए 11 दिसंबर 2019 को भेजा गया था। लोकसभा में इस बाबत केंद्रीय विधि और न्याय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने प्रस्ताव रखा था। इसी के तहत मीनाक्षी लेखी की अध्यक्षता वाली इस समिति में पीपी चौधरी, राज्यवर्धन सिंह राठौर, तेजस्वी सूर्या, एस एस अहलुवालिया, हिना गावित, संजय जायसवाल और गौरव गोगोई समेत 20 सदस्यों को लोकसभा में शामिल किया गया। वहीं राज्यसभा के 10 सदस्यों में Bhupendra Yadav, Rajeev Chandrasekhar, Jairam Ramesh, doctor Amar Patnaik, A Navaneeth Krishnan, professor Ramgopal Yadav, Derek O'Brien, Ashwini Vaishnaw, Vivek Tankha इस समिति में शामिल हैं। विधेयक को लेकर विपक्ष की तमाम आपत्तियाँ थी। पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन विधेयक 2019 बेहद अहम विधेयक है, जिसमें सरकार को फेसबुक और गूगल समेत तमाम विदेशी कंपनियों से निजी और गैर निजी डेटा के बारे में पूछने का अधिकार है। निजी डेटा चोरी करने वाली कंपनियों पर सख्ती के साथ साथ इसमें कई प्रावधान हैं। निजी सूचनाओं की सुरक्षा का सवाल पूरी दुनिया में चर्चा में है। ATM, debit card, credit card और नेट बैंकिंग में फर्जीवाड़े की कई घटनाएँ हो चुकी हैं। इस नाते संयुक्त समिति की रिपोर्ट पर सभी की निगाहें लगी हुई हैं। अरविंद कुमार सिंह, Rajya Sabha TV.
लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला संसद के मानसून सत्र की तैयारियों को लेकर 27 अगस्त को अहम बैठक करेंगे। ये बैठक तैयारियों की समीक्षा को लेकर बुलाई गई है। मानसून सत्र की तैयारियां दोनों सदनों में चल रही हैं। इसे लेकर दोनों सदनों के पीठासीन अधिकारियों के साथ कई बैठकें हो चुकी हैं। कोरोना संकट के नाते इस बार कई अतिरिक्त सावधानियां बरती जा रही हैं। संसदीय समितियों की बैठकों के लिए भी कई अलग व्यवस्थाएं की जा रही हैं। सारे पहलुओं को ध्यान में रखकर लोकसभा अध्यक्ष पीएलबी की कमेटी रूम संख्या चौहत्तर में सुबह 11 बजे बैठक करेंगे। केंद्र और राज्य सरकारों के साझा प्रयासों से देश में स्वस्थ हो चुके कोरोना मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। बीते एक दिन में तिरसठ हजार से ज्यादा लोग ठीक हो चुके हैं और रिकवरी रेट छिहत्तर दशमलव तीन शून्य फीसदी हो गया है।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी आंकड़ों के मुताबिक पिछले 24 घंटे में देश में सड़सठ हजार एक सौ इक्यावन नए केस आए हैं। अब तक देश में बत्तीस लाख चौंतीस हजार से ज्यादा कोरोना के मामले सामने आ चुके हैं। वहीं बीते एक दिन में तिरसठ हजार से अधिक मरीज ठीक हुए हैं। अब तक चौबीस लाख सड़सठ हजार से अधिक मरीज ठीक हो चुके हैं। वहीं सात लाख सात हजार से ज्यादा सक्रिय मामले हैं। वहीं पिछले 24 घंटे में एक हजार उनसठ लोगों की मौत हुई है, जिसके बाद इस बीमारी से मरने वालों की संख्या उनसठ हजार चार सौ उनचास हो गई है। लेकिन देश में कोरोना से मरने वालों की दर एक दशमलव आठ चार फीसदी है। मंगलवार को देश में आठ लाख तेईस हजार से अधिक कोरोना के टेस्ट किए गए हैं। अब तक तेईस करोड़ छिहत्तर लाख से अधिक टेस्ट किए जा चुके हैं। देश में जून में जहां औसत रोजाना एक लाख छियासठ हजार से अधिक कोरोना के टेस्ट किए गए, इस दौरान तेरह हजार से अधिक केस रोजाना सामने आए। जून में पॉजिटिविटी रेट सात दशमलव नौ फीसदी था। जून के मुकाबले जुलाई में टेस्ट बढ़कर दो गुने से अधिक हो गए और औसतन प्रतिदिन तीन लाख उनतालीस हजार से ज्यादा परीक्षण किए गए और पैंतीस हजार से अधिक औसत केस रोजाना सामने आए। इस दौरान पॉजिटिविटी रेट दस दशमलव पाँच चार फीसदी रहा। अगस्त में अब तक औसत रोजाना सात लाख इकतीस हजार से अधिक टेस्ट हो चुके हैं और पॉजिटिविटी रेट घटकर आठ दशमलव चार एक फीसदी हो गया है। देश में कोरोना की रफ्तार को देखें तो जनवरी से मार्च के बीच एक हजार तीन सौ सत्तानवे कोरोना के मामले सामने आए थे और एक सौ चौबीस लोग ठीक हुए थे, जबकि पैंतीस लोगों की मौत हुई थी। अप्रैल से जुलाई के बीच सोलह लाख चौरानवे हजार से अधिक मामले आए और करीब ग्यारह लाख लोग ठीक हुए। इस दौरान छत्तीस हजार से ज्यादा लोगों की मौत हुई। अगस्त के महीने में अब तक पंद्रह लाख अड़तीस हजार से अधिक कोरोना के केस आ चुके हैं और तेरह लाख तिहत्तर हजार से अधिक लोग इलाज कराकर स्वस्थ हो चुके हैं। वहीं तेईस हजार लोगों की मौत हुई है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
अंतर्राष्ट्रीय बाजार में मांग और घरेलू बाजार में उपलब्धता को देखते हुए सरकार ने ओवरऑल किट पीपीई किट के निर्यात की इजाजत दे दी है। हालाँकि मेडिकल दस्तानों के निर्यात पर पाबंदी जारी रहेगी। इसके अलावा सरकार ने सीएसआर के नियमों में संशोधन किया है।
वाणिज्य मंत्रालय ने पीपीई और मास्क के लिए अपनी निर्यात नीति में संशोधन किया है। नई नीति के तहत पीपीई, फेस शील्ड और मास्क के निर्यात की अनुमति दे दी गई है। N ninety five, F F P two और मेडिकल गॉगल्स के निर्यात के लिए सीमा निर्धारित की गई है। मेडिकल गॉगल्स के निर्यात के लिए प्रतिमाह 20 लाख यूनिट और एन नाइन्टी फाइव और F F P two mask के निर्यात के लिए 50 लाख यूनिट की सीमा तय की गई है। वहीं सरकार ने कंपनी अधिनियम के तहत कॉरपोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व यानी सीएसआर के नियमों में संशोधन किया है। ऐसा कोविड 19 के नए टीके, दवा के विकास और चिकित्सा उपकरणों के उत्पादन बढ़ाने के लिए अधिक धन उपलब्ध कराने को लेकर किया गया है। सामान्य कारोबारी गतिविधियों के तहत नए टीके, दवा और चिकित्सकीय उपकरण के शोध और विकास में लगी कंपनियाँ नए संशोधनों के बाद इस संबंध में अपने शोध और विकास मद में किए गए खर्च को सीएसआर खर्च में दिखा सकती हैं। कंपनियों के सीएसआर खर्च में किया गया संशोधन सशर्त है। ये मौजूदा वित्त वर्ष के साथ अगले दो वित्तीय वर्ष के लिए मान्य है। कंपनी अधिनियम के तहत कंपनियों को अपने पिछले तीन साल के औसत शुद्ध लाभ का दो प्रतिशत सीएसआर पर खर्च करना होता है। कॉरपोरेट मामलों के मंत्रालय ने 24 अगस्त को सीएसआर नियमों में बदलाव की अधिसूचना जारी की थी।
देश में कोरोना के सड़सठ हजार से अधिक नए मामले सामने आए हैं। इसमें सबसे ज्यादा महाराष्ट्र में 10 से अधिक केस और आंध्र प्रदेश में करीब दस हजार नए केस आए हैं। इसके अलावा तमिलनाडु, कर्नाटक और उत्तर प्रदेश में पाँच हजार से अधिक लोग कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। राजधानी दिल्ली में कोरोना के बढ़ते मामले को देखते हुए टेस्ट की संख्या बढ़ाकर चालीस हजार प्रतिदिन करने का फैसला लिया गया है।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा है कि कोरोना वायरस के खिलाफ भारत की लड़ाई दुनिया के कई बड़े देशों के मुकाबले बेहतर है और संक्रमण से देश में ठीक होने वालों की दर छिहत्तर फीसदी के पार पहुँच गई है। डॉक्टर हर्षवर्धन ने आज राजस्थान में दो मेडिकल कॉलेजों और तीन सुपर स्पेशलिटी अस्पतालों का वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए उद्घाटन किया। दिल्ली में कोरोना के मामलों में तेजी आई है। पिछले 24 घंटे में डेढ़ हजार से ज्यादा मामले आए हैं, जो बीते 40 दिन में सबसे ज्यादा हैं। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कोरोना वायरस संक्रमण के बढ़ रहे मरीजों को लेकर समीक्षा बैठक की। बाद में उन्होंने कहा कि अगले एक हफ्ते में कोरोना के टेस्ट की संख्या दो गुना की जाएगी। राजधानी में प्रतिदिन चालीस हजार टेस्ट किए जाएँगे।
जैसे दिल्ली में जो हमारी, हमने कोरोना से लड़ाई पे काबू पाया, कोरोना पे नियंत्रण पाया, उसका एक बहुत बड़ा वो था कि टेस्ट्स की संख्या उस वक्त बहुत बढ़ा दी थी। अब हम इसको डबल करने जा रहे हैं। आ, आज की डेट में टेस्ट्स लगभग बीस हज़ार टेस्ट पर डे होते हैं। इसको हम एक हफ्ते के अंदर चालीस हज़ार टेस्ट्स पर डे करेंगे। हमारी स्ट्रैटेजी यही रहेगी जो पहले थी, test and isolate, test and isolate.
Covid 19 महामारी से जूझते और उभरते देश में अब धीरे-धीरे कई सामाजिक और धार्मिक गतिविधियों को जरूरी प्रतिबंधों के साथ फिर से शुरू किया जा रहा है। इसी कड़ी में 16 अगस्त से फिर से शुरू हुई मां वैष्णो देवी यात्रा के लिए आज से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन और हेलीकॉप्टर बुकिंग शुरू हो गई है। वहीं तिरुवनंतपुरम में भी भगवान पद्मनाभ स्वामी मंदिर को आज से भक्तों के दर्शन के लिए खोल दिया गया है।
केरल के तिरुवनंतपुरम में भगवान पद्मनाभ स्वामी के इस मंदिर में भक्तों ने बुधवार को दर्शन किए। भक्तों को दर्शन के दौरान एक दिन पहले ऑनलाइन पंजीकरण कराए गए फॉर्म और आधार कार्ड की एक प्रति अपने पास रखनी होगी। वहीं इस दौरान एक समय में 35 व्यक्तियों को ही मंदिर के अंदर जाने की अनुमति है और एक दिन में भक्तों की कुल संख्या की सीमा छह सौ पैंसठ तक रखी गई है। वहीं दूसरी ओर कटरा में माता वैष्णो देवी यात्रा के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन और हेलीकॉप्टर की बुकिंग भी शुरू हो गई है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन सुविधा को 5 सितंबर तक के लिए खोला गया है। देश के दूसरे राज्यों से आने वाले श्रद्धालुओं के लिए 48 घंटों के भीतर की कोरोना जांच रिपोर्ट अनिवार्य करने के बाद अब श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड ने प्रतिदिन 2000 श्रद्धालुओं को दर्शनों की इजाजत दी है। इनमें बाहरी राज्यों से आने वाले श्रद्धालुओं के कोटे की बढ़ोतरी पर विचार किया जा रहा है, जो पहले 100 निर्धारित किया गया था। Bureau report, Rajya Sabha TV.
पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी की सेहत में कोई सुधार होता हुआ नहीं दिख रहा है। दिल्ली कैंटोनमेंट के आर्मी रिसर्च एंड रेफरल अस्पताल के मुताबिक पूर्व राष्ट्रपति अभी भी गहरे कोमा में हैं और वेंटिलेटर सपोर्ट पर हैं। उनके प्रमुख और क्लिनिकल पैरामीटर स्थिर बने हुए हैं। विशेषज्ञों की एक टीम उनकी देखरेख कर रही है और उनके श्वसन संक्रमण का इलाज भी जारी है। चौरासी वर्षीय पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी का 10 अगस्त को दिल्ली कैंट के अस्पताल में मस्तिष्क की सर्जरी की गई थी। प्रणब मुखर्जी की कोरोना संक्रमण की रिपोर्ट भी पॉजिटिव आई थी। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और एस्ट्राजेनेका की वैक्सीन कोविशील्ड का फेज टू का ह्यूमन ट्रायल आज से पुणे में शुरू हुआ है। चिकित्सकों की निगरानी में वॉलंटियर्स को वैक्सीन की डोज दी गई है। भारत में तीन वैक्सीन ट्रायल में आगे चल रही हैं। वहीं ऑस्ट्रेलिया में विकसित कोविड 19 वैक्सीन के ह्यूमन ट्रायल में सकारात्मक परिणाम मिले हैं और अब तक मानव परीक्षणों में कोई साइड इफेक्ट नहीं दिखा है। इधर दुनिया भर में कोरोना के दो करोड़ उनतालीस लाख से ज्यादा मामले आ चुके हैं। इसमें एक करोड़ पचपन लाख से ज्यादा लोग ठीक हो चुके हैं और करीब पचहत्तर लाख लोगों का इलाज चल रहा है। वहीं अब तक आठ लाख उन्नीस हजार से अधिक लोगों की इस वायरस से मौत हो चुकी है।
सबसे ज्यादा केस अमेरिका में आए हैं। यहाँ सत्तावन लाख उन्नासी हजार से अधिक मामले आ चुके हैं। यहाँ 20 लाख से अधिक सक्रिय केस हैं और एक लाख अठहत्तर हजार से अधिक लोगों की मौत हो चुकी है। दक्षिण अमेरिकी देश ब्राजील में 36 लाख से अधिक मामले आए हैं। यहाँ एक लाख सोलह हजार से ज्यादा लोगों की जान इस वायरस से जा चुकी है। तीसरे नंबर पर भारत है, जहाँ 32 लाख से अधिक मामले हैं। चौथे नंबर पर रूस है, जहाँ साढ़े नौ लाख से ज्यादा कोरोना के केस आ चुके हैं। यहाँ सात लाख चौरासी हजार से ज्यादा लोग ठीक हो चुके हैं और साढ़े सोलह हजार से अधिक लोगों की मौत हुई है। पांचवें नंबर पर दक्षिण अफ्रीका है, जहां 6 लाख से अधिक मामले आ चुके हैं और 5 लाख से ज्यादा लोग ठीक हो चुके हैं और तेरह हजार से अधिक लोगों की मौत हो चुकी है। मेडिकल और इंजीनियरिंग प्रवेश परीक्षाओं यानी कि नीट और जेईई की परीक्षा तय तारीख को ही होगी। राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी यानी कि एनटीए ने यह साफ कर दिया है कि जेईई 1 से 6 सितंबर के बीच और एनईईटी परीक्षा 13 सितंबर को होनी है।
राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी परीक्षा केंद्रों की संख्या बढ़ाने, एक सीट छोड़कर बैठाने, हर कमरे में कम उम्मीदवारों को बैठाने और प्रवेश निकास की अलग व्यवस्था जैसे कदम उठाएगी। इन प्रवेश परीक्षाओं को स्थगित करने की बढ़ रही मांग के बीच एनटीए ये व्यवस्था कोविड 19 महामारी के मद्देनजर केंद्रों पर सामाजिक दूरी के नियम का अनुपालन सुनिश्चित करने के लिए करेगी। एनटीए ने बयान जारी कर कहा है कि जेईई के लिए परीक्षा केंद्रों की संख्या 570 से बढ़ाकर 660 की गई है। वहीं एनईईटी अब 2546 केंद्रों के बजाय 3843 केंद्रों पर होगी। जेईई कंप्यूटर आधारित परीक्षा है, जबकि नीट पारंपरिक तरीके से कलम और कागज पर होती है। इसके अलावा जेईई मुख्य परीक्षा के लिए पालियों की संख्या 8 से बढ़ाकर 12 कर दी गई है और हर पाली में छात्रों की संख्या अब एक लाख बत्तीस हजार से घटाकर पिचासी हजार हो गई है। सामाजिक दूरी का अनुपालन सुनिश्चित करने के लिए जेईई मुख्य परीक्षा में छात्रों को परीक्षा कक्ष में एक सीट छोड़कर बैठाया जाएगा, जबकि नीट परीक्षा में एक कमरे में विद्यार्थियों की संख्या 24 से घटाकर 12 कर दी गई है। परीक्षा कक्ष के बाहर सामाजिक दूरी सुनिश्चित करने के लिए उम्मीदवारों का विशेष प्रवेश और निकास होगा। कोविड 19 की वजह से परीक्षा स्थगित करने का निर्देश देने के लिए दायर याचिका को पिछले हफ्ते सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया था। इस साल जेईई मुख्य परीक्षा के लिए नौ लाख तिरपन हजार छात्रों ने पंजीकरण कराया है, जबकि नीट के लिए पंद्रह लाख सत्तानवे हजार छात्रों ने पंजीकरण कराया है।
कांग्रेस के अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी ने बुधवार को जेईई मुख्य और नीट की प्रवेश परीक्षा और माल और सेवा कर संग्रह यानी कि जीएसटी पर चर्चा करने के लिए 7 राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बैठक की।
कांग्रेस शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ ही पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र और झारखंड के मुख्यमंत्री इस बैठक में शामिल थे। मुख्यमंत्रियों को संबोधित करते हुए सोनिया गांधी ने कहा कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति से संबंधित घोषणाओं से हम चिंतित हैं। उन्होंने कहा कि छात्रों और परीक्षाओं से जुड़ी समस्याओं का ठीक तरह से निपटारा नहीं किया जा रहा है। गैर बीजेपी शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ आयोजित इस बैठक में सोनिया गांधी ने कहा कि राज्यों को उनका बकाया जीएसटी जल्द से जल्द मिलना चाहिए।
There are other problems of students and examinations. These are also being dealt with uncaringly. Uh, now, there are many more issues, and I'm sure you are uh, much more aware of them than I am.
Chhattisgarh विधानसभा के चार दिवसीय मानसून सत्र के दूसरे दिन सदन में कोरोना संक्रमण का मुद्दा गरमाया रहा। विपक्ष ने कोरोना संक्रमण के मुद्दे पर सदन में स्थगन प्रस्ताव भी पेश किया।
छत्तीसगढ़ की भूपेश बघेल सरकार पर विपक्ष ने आरोप लगाया कि कोरोना की स्थिति से निपटने में राज्य सरकार विफल रही। प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री टी एस सिंहदेव ने विपक्ष के आरोपों पर जवाब दिया। उन्होंने कहा कि कोरोना से जुड़े मामले सामने आने से पहले ही तैयारियां की गई थी। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि समय पर जांच कराने, स्क्रीनिंग कराने की शुरुआत भी की गई। विपक्ष ने संसदीय सचिवों की नियुक्ति पर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल से जवाब भी मांगा। जवाब में मुख्यमंत्री ने इस मुद्दे पर सदन में चर्चा को गैर जरूरी बताया। वहीं विधि मंत्री ने कहा कि संसदीय सचिव मंत्रियों के सहयोग के लिए बनाए गए हैं। नेता प्रतिपक्ष धरमलाल कौशिक ने सदन में धान और मक्का बीज खरीदी का मुद्दा उठाया। कृषि मंत्री रविंद्र चौबे ने सदन को भरोसा दिलाया कि खराब बीज देने वाले कंपनियों पर कार्रवाई होगी। पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह ने खैरागढ़ जल आवर्धन योजना में अनियमितता का मुद्दा उठाते हुए सत्ता पक्ष से जवाब मांगा। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Kerala के तिरुवनंतपुरम में स्थित केरल सचिवालय में आग लगने के मामले को विपक्ष ने सोना तस्करी से संबंधित सबूतों को नष्ट करने की साजिश करार दिया है। कांग्रेस और बीजेपी नेताओं ने सचिवालय के सामने बैठकर सरकार के खिलाफ प्रदर्शन भी किया। इस घटना को योजनाबद्ध साजिश बताया। विपक्षी नेताओं ने राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान से मुलाकात कर मामले की उच्च स्तरीय जांच की मांग की।
केरल में विपक्षी पार्टियों ने सरकार पर आरोप लगाया है कि सचिवालय में आग खुद नहीं लगी, बल्कि गोल्ड स्मगलिंग केस के सबूत जलाने के लिए आग लगाई गई थी। विपक्षी नेताओं का कहना है कि सोने की तस्करी के मामले में बेहद महत्वपूर्ण फाइलें पूरी तरह से जला दी गई हैं और अब इस मामले से जुड़ी कोई बैकअप फाइल उपलब्ध नहीं है। उन्होंने इस पूरी घटना के लिए राज्य के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन को जिम्मेदार ठहराया है।
A total sabotage planned by the government with the knowledge of the Chief Minister, with the instruction of the Chief Minister. It is very unfortunate that all the Chief Secretary and important officials were there in their offices. That time it happened. And also, the more important matter is that there is no backup file. That means the entire evidence has been completely uh, gone.
आग लगने के बाद ही बीजेपी के विधायक और नेता सरकार के खिलाफ इसके विरोध में सचिवालय के बाहर धरने पर बैठ गए। विधायकों ने आरोप लगाया कि आग लगी नहीं बल्कि लगाई गई है। वहीं विरोध प्रदर्शन कर रहे बीजेपी के केरल अध्यक्ष के सुरेंद्रन को हिरासत में ले लिया गया है।
There is some elements who have sabotaged this inquiry. So very important files are there in the protocol office. Very important files. In a, <clears throat> in a secretariat, it is a nerve center of the administration. In a secretariat, the main protocol room is the nerve center of the nerve center.
सचिवालय के अधिकारी के मुताबिक कंप्यूटर में शॉर्ट सर्किट होने के कारण आग लगने का संदेह है। अधिकारी के मुताबिक कोई भी महत्वपूर्ण फाइल नष्ट नहीं हुई है। वहीं इस हाई प्रोफाइल सोना तस्करी मामले के तीन मुख्य आरोपियों स्वप्ना सुरेश, सारित पीए और संदीप नायर की न्यायिक हिरासत 26 अगस्त को समाप्त हो रही है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Punjab National Bank Limited को फरार हीरा व्यापारी नीरव मोदी मामले में बड़ी सफलता हाथ लगी है। बैंक ने कॉरपोरेट मामलों के मंत्रालय को सूचित किया है कि उसने अमेरिका में 3.25 मिलियन डॉलर यानी कि करीब 24 करोड़ 33 लाख रुपए की वसूली की है। ये वसूली अमेरिका में नीरव मोदी की तीन कंपनियों के बिकने के बाद की गई है। दरअसल पंजाब नेशनल बैंक ने 2018 में कॉरपोरेट मामलों के मंत्रालय को सूचित किया था कि नीरव मोदी की तीन कंपनियों ने अमेरिका में अपने आप को दिवालिया घोषित कर दिया है और उन्हें बेचा जा रहा है। बैंक के अनुरोध पर कॉरपोरेट मामलों के मंत्रालय ने अमेरिकी न्यायालय से संपर्क किया। अमेरिकी न्यायालय में पीएनबी का पक्ष सुना और उसे भी कर्जदाताओं की सूची में शामिल किया। दिवालियेपन की प्रक्रिया के तहत इन कंपनियों को बेचा गया, जिसके तहत कुल मिलाकर ग्यारह दशमलव शून्य चार मिलियन डॉलर की राशि प्राप्त हुई। इस राशि का वितरण 11 कर्जदाताओं में होना है। एक ट्वीट जारी कर कॉरपोरेट मंत्रालय ने इस घटना को नीरव मोदी मामले में मंत्रालय की बड़ी जीत बताया है। Bureau report, Rajya Sabha TV. Bharat की पड़ोसी को प्राथमिकता नीति रंग ला रही है। श्रीलंका ने घोषणा की है कि वो अपनी भविष्य की विदेश नीति में इंडिया फर्स्ट अप्रोच यानी कि भारत को प्राथमिकता देने की नीति अपनाएगा। श्रीलंका के राष्ट्रपति गोटबया राजपक्षे और प्रधानमंत्री महिंदा राजपक्षे की इस नीति के बारे में श्रीलंका के विदेश सचिव जयंत कोलंबागे ने घोषणा की। समाचार पत्र डेली मिरर को दिए गए एक इंटरव्यू में श्रीलंका के विदेश सचिव ने बताया कि इस नीति के पीछे सबसे बड़ा हाथ भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का है, जिन्होंने कोरोना के समय और उससे पहले भी श्रीलंका की सहायता की, उसका ख्याल रखा और सहयोग किया। कोलंबागी ने कहा कि श्रीलंका किसी भी हालत में किसी भी देश को किसी दूसरे देश के खिलाफ अपनी जमीन का इस्तेमाल नहीं करने देगा, खासकर भारत के खिलाफ तो बिल्कुल नहीं। इसका साफ मतलब है कि श्रीलंका का झुकाव चीन की तरफ नहीं रहेगा। चीन की मदद से बनाए जा रहे हम्बनटोटा बंदरगाह के बारे में श्रीलंका के विदेश सचिव ने कहा है कि इस सुविधा का इस्तेमाल केवल कारोबारी गतिविधियों के लिए होगा, सैन्य गतिविधियों के लिए इसका इस्तेमाल नहीं होगा।
विदेश सचिव कोलंबागे ने कहा है कि गोटबया राजपक्षे की सरकार कोलंबो पोर्ट के पूर्वी टर्मिनल पर भारत के साथ हुए समझौते का सम्मान करेगी और इसे जारी रखा जाएगा। भारत और वियतनाम ने मंगलवार को अपने आर्थिक और रक्षा संबंधों को नई ऊर्जा प्रदान करने पर सहमति जताई और असैन्य परमाणु ऊर्जा, अंतरिक्ष जैसे क्षेत्रों में करीबी सहयोग की संभावना तलाशने का संकल्प जताया। भारत वियतनाम संयुक्त आयोग की डिजिटल माध्यम से आयोजित बैठक की सह अध्यक्षता विदेश मंत्री एस जयशंकर और वियतनाम के उनके समकक्ष फाम बिन मिन्ह ने की।
Excellency, good afternoon.
Bharat Vietnam संयुक्त आयोग की सत्रहवीं बैठक मंगलवार को हुई।
How are you? Pleasure to see you.
इस बैठक में दोनों देशों ने सामरिक गठजोड़ में हाल के घटनाक्रमों की समीक्षा की।
And I'm, I'm, and I'm very, very glad to begin.
दोनों देश आर्थिक और रक्षा संबंधों को नई गति प्रदान करने पर भी सहमत हुए। इसके अलावा दोनों पक्ष असैन्य परमाणु ऊर्जा, अंतरिक्ष, समुद्री विज्ञान, नई प्रौद्योगिकी सहित उभरते क्षेत्र में करीबी सहयोग बढ़ाने की संभावना तलाशने पर भी सहमत हुए हैं। बैठक में साझा हितों के मुद्दे पर चर्चा के साथ साथ कोविड 19 महामारी से निपटने को लेकर विस्तार से बातचीत हुई। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने वियतनाम को भारत की नई आर्थिक क्षमताओं और मांगों का लाभ उठाने के लिए आमंत्रित किया। दोनों देशों के रिश्तों को लेकर विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा कि भारत वियतनाम संयुक्त आयोग की सत्रहवीं बैठक की समाप्ति हुई। वियतनाम के उप प्रधानमंत्री और विदेश मंत्री फाम बिन मिन को सह अध्यक्षता के लिए धन्यवाद। भारत और वियतनाम के बीच व्यापक रणनीतिक साझेदारी का मकसद इंडो पैसिफिक क्षेत्र में शांति, सुरक्षा और समृद्धि स्थापित करना है।
I would like to compliment uh, Vietnam for its success in managing the pandemic, uh, and I think that is, that is very widely uh, recognized. And uh, over these 38 years, uh, there have been many, many changes in the world, but perhaps what has not changed has been the India-Vietnam relationship. Uh, this is long-standing, one with very, very strong foundations, uh, which is based on mutual trust and understanding, uh, on sensitivities to each other's concerns and aspirations, and very strong, consistent support for each other's uh, national development.
दोनों पक्षों ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद सहित बहुस्तरीय मंचों पर करीबी समन्वय बनाने पर सहमति जताई। साथ ही आसियान ढांचे के तहत महत्वपूर्ण क्षेत्रीय मंचों पर सहयोग और समन्वय बढ़ाने पर भी सहमति जताई है। बैठक में दोनों देशों ने भारत के हिंद प्रशांत सागर पहल की तर्ज पर द्विपक्षीय सहयोग बढ़ाने पर भी रजामंदी जताई है।
Pleasure to see you. And I'm, I'm, and I'm very, very glad to.
Bureau report, Rajya Sabha TV.
उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने ह्यूमन कैलकुलेटर का खिताब जीतने वाले नीलकंठ भानु प्रकाश को बधाई और शुभकामनाएं दी हैं। ट्वीट संदेश में उपराष्ट्रपति ने कहा कि नीलकंठ भानु पर गर्व है।
हैदराबाद के रहने वाले नीलकंठ भानु प्रकाश ने हाल ही में लंदन में हुए माइंड स्पोर्ट्स ओलंपियाड में मेंटल कैलकुलेशन वर्ल्ड चैंपियनशिप में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक जीता है। दिल्ली के सेंट स्टीफेंस कॉलेज से मैथ्स में ग्रेजुएट नीलकंठ भानु प्रकाश ने इंग्लैंड, जर्मनी और फ्रांस समेत तेरह देशों के तीस प्रतिभागियों को हराकर पहले ही प्रयास में ये खिताब जीता है। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने अपने संदेश में कहा कि दुनिया में सबसे तेज ह्यूमन कैलकुलेटर का खिताब जीतकर नीलकंठ भानु प्रकाश ने देश का गौरव बढ़ाया है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
बारिश के बीच गुजरात के मोढेरा के सूर्य मंदिर का एक विहंगम नजारा देखने को मिला, जिसका वीडियो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खुद ट्वीट किया है।
गुजरात के मेहसाणा में मढेरा का ये सूर्य मंदिर पुष्पावती नदी के पास स्थित है, जिसे सोलंकी शासकों की विरासत माना जाता है। ये सूर्य मंदिर ऐसा बना है कि सूर्योदय होने पर पहली किरण मंदिर के गर्भगृह को रोशन करती है। 55 सेकंड का ये वीडियो ट्वीट करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लिखा है, मढेरा का प्रतिष्ठित सूर्य मंदिर बारिश के दिन शानदार दिख रहा है। ये मंदिर स्थापत्य कला से सबको मोह लेता है। सन 1026 से 27 में बने इस मंदिर का बारिश में नहाता मनोरम वीडियो प्रधानमंत्री ने शेयर किया है।
अफ्रीका महाद्वीप पोलियो मुक्त हो गया है। WHO के अफ्रीका रीजन के कार्यालय ने उसे पोलियो मुक्त घोषित किया है। अफ्रीका की स्वतंत्र agency Africa regional certification commission ने मंगलवार को इसकी घोषणा की।
अफ्रीका में चार साल पहले 2016 में उत्तर पूर्वी नाइजीरिया में वाइल्ड पोलियो का अंतिम मामला सामने आया था। WHO के मुताबिक ये दूसरी बार है जब अफ्रीका में किसी वायरस को खत्म किया गया है। चार दशक पहले अफ्रीका में चेचक को पूरी तरह से खत्म किया गया था। भारत को 27 मार्च 2014 को पोलियो मुक्त देश घोषित किया जा चुका है। इसी दिन दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र को पोलियो मुक्त क्षेत्र घोषित किया गया। WHO ने साल 1988 में वैश्विक पोलियो उन्मूलन पहल यानी कि जीपीईआई शुरू किया था। तब से लेकर अब तक लगभग पूरी दुनिया से पोलियो को खत्म किया जा चुका है। अफ्रीका को पोलियो वायरस से मुक्त किए जाने के बाद अब सिर्फ पाकिस्तान और अफगानिस्तान ही ऐसे देश बचे हैं जहां पोलियो वायरस मौजूद है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
दुनिया भर में शांति और प्रेम का संदेश देने वाली मदर टेरेसा की आज जयंती है। असहायों की आजीवन सेवा करने वाली मदर टेरेसा का जन्म 26 अगस्त 1910 को हुआ था। टेरेसा ने 7 अक्टूबर 1950 को मिशनरीज ऑफ चैरिटी की स्थापना की थी और कोलकाता में गरीबों, रोगियों और अनाथों की सेवा में 45 साल गुजारे। मदर टेरेसा का सतासी साल की उम्र में उन्नीस में कोलकाता में निधन हो गया था। मदर टेरेसा को उन्नीस में नोबेल शांति पुरस्कार और 1980 में भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न प्रदान किया गया। आज महिला समानता दिवस है और इस साल इस खास दिन की सौवीं वर्षगांठ मनाई जा रही है। हर साल 26 अगस्त को मनाए जाने वाले इसी दिन साल 1920 में अमेरिका में 19वें संविधान संशोधन के जरिए महिलाओं को समानता का अधिकार दिया गया था, जिसके जरिए उन्हें वोट देने का अधिकार मिला था। इस मौके पर केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने ट्वीट कर शुभकामनाएं देते हुए कहा कि नारी सशक्तिकरण के बिना मानवता का विकास अधूरा है। डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा कि इस मंत्र पर चलते हुए मोदी सरकार महिलाओं की समानता और सशक्तिकरण के लिए कृत संकल्पित है। और इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप जुड़े रहिए Rajya Sabha TV के साथ। नमस्कार।